नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे कि Context Package कैसे क्याम करता है, सबसे simple, ठीक है, तो इसके अंदर Management Deadlines, Cancelation Signals, Request Scope Values, ये तीन चीज़े mostly use होता है, तो इसमें क्या-क्या Key Features है, हम Key Features देख लेता है, देसे कि Background, With Cancel, With Timeout and With Value, ये सारी चीज़े हम यूज करने वाल है, लेकिन आज हम सिर्फ, With Cancel यूज करेंगे, ठीक है, इसे किस तरके से यूज करते हैं, और कहां पर यूज करते हैं, हम Code में देखेंगे, सबसे simple आता हूं, मैं Code में, और यहां पर हम लिखना चालू करते हैं, मुझे यहां पर द Cancel नाम का हम function यूज करके हम देखेंगे आज, आने वाली वीडियो में हम दुसरे functions भी देख लेंगे, तो आज हमें वो चाहिए, तो उसके लिए हमें क्या करना है, कि Context नाम का हम package ले लेते हैं, और इसके अंदर With Cancel नाम का जो function है, उसे हम ले लेते हैं, हाला कि यह As Channel काम करता है, ठीक है, मतलब क्या हुआ, कि यह CTX and Cancel channels है, ठीक है, और इसमें देखें, साब साब लिखा हुआ है, कि यहाँ पे cancel नाम का function है, जिसे call करेंगे हैं, क्योंकि उसको close करना है, इसके लिए, ठीक है ना, तो हम करके भी देखेंगे, तो यहाँ पे आता है, और यहाँ लिखता हुआ, मैं simply, cancel function, ठीक है, error हट चुकी है, यहाँ से, और इसके अंदर हमें क्या करना है, कि background में यह चलना चाहिए, तो इसके लिए हम यहाँ पे background ले लेते है, context as a background, ठीक है ना, तो यह काम करेगा, second, कि यह किसके साथ चलता है, यह चलता है, गो routines के साथ, अधर मा और इसके अंदर ctx भेज रहा है, दिखें, go running मैंने यहाँ पे लिख लिया, तो इसका function हम create कर लेते हैं, सबसे पहले तो, func, go running, और इसमें ctx भेज रहा, ठीक है, ctx क्या है, ctx context है, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं, context, context, ठीक है, done, अब मान लेते है, कि यह function है, या फिर गोरूटीन है, यह गोरूटीन मल्टीपल टाइम, गोल, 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 गोल सिफ घूम रहा है, ठीक है, और हमें इससे manually stop करना है, तो हम कैसे करेंगे, यह चीज हम सीखने वाला है, जैसे कि यह multiple time, गोरूटीन घूमने के लिए है, हमें क्या करना पड़ेगा, simple, एक for ले ले time stop, क्योंकि हमने यहां पर condition डाली नहीं है, जो हम हमेशा लिखते हैं, कि for, sorry, i is equal to 0, और यहां पर हम simply इस तरीके से लिखते हैं, कि 5, i++, ऐसा हमने कुछ भी लिखा नहीं है, मतलब यह क्या हुआ, यह पास time run होगा, लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें continuously run होना चाहिए, उसके कि मैंने आपको बताया था, कि यह CTX और यह क्या है, channels है, तो यह channels को हम किस तरीके से handle करेंगे, handle करने के लिखे हम use करते है, select statement, तो simply यहां पर लिखता हूँ मैं, select, ठीक है, select, और इसके अंदर हमें क्या करना है, कि case create करना है, क्योंकि हमें cancel कर जो signal आएगा, वो देखने के है, तो यहां पर लिखता हूँ मैं, simply case, और उसके अंदर लिखते हैं, हम CTX.done को, ठीक है, इससे क्या होगा, कि उसको case को signal मिल गया, कि यह आया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, आया है, signal, तो हम इसे print कर देंगे, FMT.print, ln को, और simple इसके अंदर हम लिखते है, कि signal received, przyvelled, signal, received, simple, ठीक है, हमें क्या हुआ, signal मिल गया, अब हम क्या करते है, इस loop से हमें भार निकल ना है, तो simple हम यहाँ पर लिखते हैं, return, तो इस से क्या होगा, कि इस loop से हम भार निकल जाएंगे, लेकिन अगर signal नहीं मिला, अगर signal नहीं मिला, तो हमें क्या करना है, हमें default use करना है तो simple default हम यहां पे लिखते हैं और इसके अंदर हम बता देंगे कि continuously अभी भी यह for loop run हो रहा है तो यहां पे लिखते है fmt.println को और इसके अंदर हम simply लिखेंगे running ठीक है for तो यह continue run हो रहा है हां लेकिन यह for loop हमेशा continue run होने वाला है लेकिन हम क्या करेंगे इसको एक एक सेकेंड का डिले दे देंगे तो यह हमें अच्छी तरह की से दिखेगा नहीं तो वो terminal में continuous running for ही दिखता जाएगा इसके वज़सां तो मैं यहां पर आता हूं और यहां पर हम simply लिखते है time.sleep और यहां पर देना है sleep और इसके अंदर हम देते time.second simple ठीक है लेकिन one one second तो यहां पर हम into देते हैं done तो इससे यह काम करना चलो जाएगा ओके अब आता ही यहां पर लेकिन cancel का हमें message कब भेजना है 5 seconds के बाद हम क्या कर रहा है cancel का message हम 5 seconds के बाद भेज रहा है तो यहां पर भी make आगरता हूं time.sleep और इसको 5 को मैं multiply करता हूं time.seconds तो यह 5 के बाद चला जाएगा लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि इसको हम signal send कर रहा है तो यहां पर हम simply लिखेंगे fmt.println को और simply लिखेंगे कि signal sending signal sending simple तो यह signal send करना चलो हो रहा है हाला कि यह signal भी छोड़ेगा ठीक है signal छोड़ेगा लेकिन यह क्या है go routine है तो यह क्या करता है execute होने के लिए time लेगा और execute होने के बाद यह चीज प्रिंट करने के लिए time लेगा तो यह होने लेकिन तो चाहिए ना at least तो यह चीज काम करना चलो होग जाएगा हाला कि आपको देखिए मैं वापस एक बार समझाता हो कि हमने यह क्या गया हमने with cancel का function यूज करा है जो दो वैल्यू रिटन करता है CTX और एक cancel ठीक है जैसे यह go routine में हमने CTX डाला तो यह क्या कर रहा है कि go routine को run कर रहा है ठीक है continuous लेकिन जब हम cancel का code run करेंगे या function run करेंगे तो यह क्या कर रहा है कि CTX को check करने के लिए बोल रहा है कि done है क्या अगर यहाँ पर done मिला तो यह simply यहां से return होके for loop से बाहरा आ जाएगा simple अभी इसको हम run करके चेक करता है terminal में तो यहाँ पर terminal open करता हूँ और simply लिखेंगे यहाँ पर go run and enter यहाँ पर running for running for continuously आ रहा है एक एक सेकंड के बाद लेकिन signal sending भी आया यहाँ और उसके बाद signal received जैसे signal received आता है यह loop close हो जाता है हाला कि यह loop बंद हो जाता है यह हमने देखा किसके लिए देखा हाई यह हमने single go routine के लिए अगर यही चीज हमें देखनी है multiple go routines के लिए तो हम कैसे देखेंगे simple यहाँ पर आता है और simple में लिखता है यहाँ पर go walking ठीक है और इसके अंदर भी हम लिखेंगे cityx done अब इस function को मैं यहाँ पर लिखता हूं fun walking और इसमें cityx context and simple जो code उपर लिखा है वही code में लेके नीचे भी लिखता हूं ठीक है लेकिन इसमें change करता हूं हाला कि यह shift यहाँ पर two seconds के बाद यह run कर क्या run कर walking वाला तो यहाँ पर आएगा walking simple ठीक है यह है हम use कर रहे हैं बाकी कोई code में चेंज नहीं करा क्योंकि मुझे जितने भी go routines मेरे चल रहे है वो सारे stop करने manually उसके लिए मैंने यहाँ पर simple single cancel use कर रहा हूं ठीक है हम चेक करेंगे यहाँ पर आते go run and enter go and enter ठीक है running walking running running walking running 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 इसरी किसे चल रहा है और simply single sending signal sending and signal received आ गया प्रिंट होके ठीक है ना तो यह होता है cancellation किसके लिए कि कोई go routine multiple time run कर रहा है और ऐसी situation आ गई कि हमें इसे cancel करना यह close करना है forcefully या फिर manually we can call तो हम with cancel function use करते हैं अगर आपको कुछ doubt है या कुछ query है और वीडियो के आं तक बने रहेने के लिए धन्यवाद थान्यवाद थान्यवाद अवावाद